कथा प्रारम जब होगी तो बॉलिंटियर है और बागेश नम परिवार के जो सिस्ट मंडल है भक्तों लोगें सभी बैठी रहेंगे कोई उठेगा नहीं क्योंकि आव अवस्ता होती है और भगवान की भक्ती बैठ कर ही समण करनी चाहिए इससे कि हमें फल प्राप्त होता है बड़े भाव से सभी जैकारा लगाएंगे बोले बागेश और राम सरकार की परम पुझे गुरुदे बगवान सन्यास्री बाबा की गव माता की अन्यपूर्णा माई की जैजै स्री राम जो अगल वगल में लोग खड़े हुए हैं उनसे मरा आग रह कि आप पीछे बैठें क्योंकि जंगा नहीं है फुल हो चुकी है प्रगल वगल में आप सभी के लिए पंडाल लगा हुआ है वहां आप ब्राजबान हो जाएं और LED वाले अगर वास सुन पा रहे हैं तो LED एट शुल झख़ल वे लगीhos हैं देडना हो टफसिता कि काईब deshalb... जगल वे? वेश्देग्देगर वगल एक बार सभी लोग प्रेम से गोलेंगे, बाला जी सरकारी की, बागे स्वर्धावी की, परमकुल्च सन्यासिर बाबा जी महिराजी की स्वागितम गुरु वल, सूश्वागितम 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 गुरु वल, स्वाकितं सुष्वागतं शर्णागतं गुरुबर स्वाकितं सुष्वागतं शर्णागतं गुरुबर स्वाकितं सुष्वागतं गुरुबर स्वाकितं सुष्वागतं गुरुबर स्वागतं गुरुबर सुष्वागतं गुरुबर स्वागतं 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 गुरुबर गुरु पैदे मंगे लम गुरु पैदे मंगे लम गुरु पैदे मंगे लम बोले बागे सोड़ धाम सरकार की परम पूझने गुरुदेव भगवान सन्यासी बाबा की सर्पतम आज पिथम दवस्की मंगल आरती के लिए हम आप सभी चलेगे और हमारे बीच बराजमान है पुच्य मारास्त्री के एर्वानावाले मारास्त्री के सी चंड़ों में पिढ़ाम करते हुए उनसे अग्रह हैं Ch abundeline Singh Ji Sumam Singh Ji Sarap Singh Ji इवं का समस्त परिवार उन से अग्र है की पावण आरती ने आप पढाजारे है यूँवim 5 बाकिशम धाम सिस्टम अंडल सागर के सिस्टम मंधल में से शुरी संदीप दुभे जी से हमारा ग्रह कि आप भी पावण आरती नेपर आरे हैं ओम चंद्रमामन शोजाद शचोहो शूर्जो अजायतो शोत्राद वायु शब्राड शम भाद अगनी रजायता। स्रीभागिवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती। स्रीभागिवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती। यहें अमरिक मित यहें क्ति पंतियां पंचम बेद निराला नब जोती जगाने वाना। नब जोती जगाने वाना। हरी राम यही हरे ध्यान लहें। स्रीभागिवत भगवान की है आरती। स्रीभागिवत भगवान की है आरती। कापियों को पाप से हैता। यहें शांति गीत पावन पुनीत आपों को मिटाने वाला। हरी दर्श कराने माना। यह सुख करनी यह दुख हरनी। स्रीभागिवत भगवान की है आरती। वगवान की है आरती। यह मधुद वोल वजपन्ठ खोल। स्री राम यही घन शाम यही। उराजाराम यही प्यार शाम यही। वो प्रभू के महमा की आरती। आपियों को आप से है आरती। स्रीभागिवत भगवान की है आरती। आपियों को आप से आरती। कर्पून गारम दर्नावतारं। संसार शारं भुजे दिहारं। स्रावसंतं द्यार विंदंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंंं प्रचरांतिश्र कास्तानि घं दान धाहत backstory चनेव तन्म सेजिले नस सिदृडम पुष्पे देव धिव न आथ्मा दिवन्ह पृत्या धितनं उन्दिर भी भीको warz eightि नमेशनक दिन मैं जन्तो देवास्तानि धरम बाणि प्रधमान्या शन्ना देहना कम अघिमाना हव सजंत रपूर्वेशा आध्या हव शन्ति देवा ह हरिह ओम के दंदाय वक्रत्मर्ल थिवा तन्नो दंति प्रचोदयात हरी ही ओम नाराय नाय वित्महे वाशुदेवाय धीमही तन्नो प्रचोदयात हरी ही ओम दसरत नंदनाय वित्महे सीता प्राणवल्ल भाय धीमही तन्नो रामह प्रचोदयात हरी ही ओम अंजनी नंदनाय वित्महे वाय वत्त्राय धीमही तन्नो हन प्रजोदयाद नाना शोगंद पुष्पाणि यथा का लोद भवानिच वष्पाण जले रमया दित्वग्रहड परमे सुराम स्रीपांस वत्मायन महा स्रीक्ष्णा भ्याम नुवाचाड कमलेशु मंद्र पुष्पाण जलेम समर्पयामी गुलो स्रीमत भागबत महा पुर पुले भागेश्टोर धाम सरकार की परमपुजे गुरुदे भगवान सन्यासी बाबा की गव माता की अन्यपुन्या माई की भारत हिंदू राष्ट की जैजै स्री राम सागर की पवंद रामे पदहरेस सभी आस्ताबान, धर्म पेमी, कठारसिक एवम संसकार चैनल के माध्यम से देख रहे और भागेशुधाम चैनल के माध्यम से देख रहे सभी भक्तों का भागेशुधाम परिवार के ओर से स्वागत बंञनन अभिननन करते हैं एवम मुख्यजवान परिवार स्री भूबेन सिंग बहेरिया जी एवम सागर सिस्वंडल आप सभी का वितालियों से स्वरत करते हैं क्योंकि आप सभी के संकल्प से सद्गुद्य भगवान का आगवन सागर की पावंधरा में हुआ और आप सभी के संकल्प से सद्गुद्य भगवान के चरण सर्ण में बैठ कर हम आप सभी आज से साथ दिन तक स्वरत भागवाद महाप्राण कथा स्वर्ण करने जा रहे हैं सुरी महेड स्री बेदक व्याजी द्वारा रचित स्विवद भागवद महा पुराण की दिप मंगल मैं भ्याख्थ्या लेकर सुरी बाकिशन हम तरकार के मुखार बिन से हम आप सभी कथा स्यम्न करेंगे स्रिवत भागवन महापुरान यानि सबताहिक ज्यान और इस ज्यान की गंगा में हम सब गोता लगाने जा रहे हैं और कहते हैं कि स्रिवत भागवन महापुरान जब किसी पर परमात्मा की किरपा होती है पित या हमारे पूर्वज की किरपा होती है माता पिता की दया होती है सत कर्म की साकार होती है तब जाकर किसी को सिवत भागवद महा पुराण सुनने को मिलती है और सिवत भागवद महा पुराण का फल प्राफ्थ हम आप सभी को होता है हम आप सबका परमसो भाग है कि सिरी बागिश्व धाम सरकार के चरण सर्ण में बैठकर साथ दिन तक इस ज्ञान की गंगा में गोता लगाएंगे इस ज्ञान की गंगा में प्रवायत होंगे और पूरे साथ दिन तक सागर के बासी, छित्र बासी, नगर बासी पूरा सागरवासी किसमाय और राममाय होगा तो बोले बाके विहारी लाल की स्री बागिश्र बाला जी सरकार का दिब्धरबार कल्योक के राजा स्री हनमान जी मराज है उनकी किरपा और रिश्य वनियों के तपस्या से जगत में वया सब कुछ संभव है जिसे असंभव मान कर व्यक्ति ररास हो जाता है स्री बागिश्र बाला जी का अब्धिब्धित इस्तल इस बात का प्रमार है यहाँ पर प्रतिमाय देश प्रती महा देश और विदेश से लाखों व्यक्त लोग रोते हुए आते हैं और सभी की जोली भरती और सभी हस्ते हुए बागिश्र धाम से जाते हैं स्री बागिश्र बाला जी की अपार अनुकंपा और पूच गुरुदेव भगवान सन्यासी बाबा की किरपा से दिपदर्वार में लोगों की देहक देवेगो भोतिक कष्टों का निवारन होता है यह संका का बिसे नहीं है सद्धा का भाव है विश्वास है जिसने और हम आप सभी इस विश्वास को इस इद्धा को अनुभाव कर सकते हैं ऐसे ही लगातार बागिश्वधाम सरकार और पूझगुद्य भगवान की तपस्या से अनेक अनेक चमतकार बागिश्वधाम पर हो रहे हैं इस दिपिस्तल पर भरस्ती है संपूर्ण किरपा जहां पर कोई इस किरपा का मोल नहीं है अनमोल है बागिश्वधाम पर सद्गुद्य भगवान से मिलने का तोकर नमबर लगाने का अरजी लगाने का या फिर दक्षन करने का या धाम पर बने आवास में रुकने का किसी पेकार का कोई भी सुल्क लक्षा नहीं लगता है बागिश्वधाम सिद्गुद्य भगवान पर समस्त जो सेवाएं चल रही है वो सेवाएं बागिश्वधाम समीती द्वारा पूर्टा निसुल्क सेवाएं हैं जो अनवरे चल रही है ऐसे ही बागिश्वधाम परिवार ने लगातार मानो सेवा, समाज सेवा, स्रातन धम के लिए राम राम की अलग पूरे बिस्ट में पूरे भारत बर्ष्ट में जगाई है हाली में संद्गुद्य भगवान और बाग्रिश दम परिवान ऐसे संकभ लिये हैं जो हम आप सभी के लिए बड़ी सुगदाई है सनातन संस्किती में साधन और साधना दोनों का महत है जैसे दबा और ध्वा दोनों की पूर्ती होने पर काया निरोगी होती है उसी तरह स्री बाला जी की किरपास से हमारा जीवन सुक में होता है हमारे सास्त भी और सदी के महत्त को ग्यात कराते हैं जैसे रामचरित मानस में प्रभु स्री राम के अनुच स्री लक्ष्वन भगवान को जब निरोगी बनाने के लिए हर्माजी वराज संजीमनी बूटी लाए उसी तरह हमारे जीवन में भी साधन और साधना दोनों की आवसकता है उसी बाकिशुदाम परिवाद ने ऐसे ही साधन के रूप में आप सभी के लिए निर्धन बेसाहरा लोगों के लिए कैंसर होस्पिटल का संक्व लिया है जो बुंदेल खंड में इस सुकदाई है समुचे बुंदेल खंड में कि दोजार अठाइस दोजार उन्तिस तक गुदे भगवान का संकल्प है कि जो निर्धन बेसाहरा लोग है धन के कारण उनके इलाज ठीट तरीके से नहीं हो पाता है तो बहुत ही जल्व बाकिशुदाम सुद्यभी डाश्णाम के आस पास कैंसर होस्पिटल बनने जा रह कि इसी तरह हैं पाकिशुदाम परिवार के अने का निक संकल्प है हाली में आप सभी ने दोजार कि तेईस में 22 में 20 में 21 में सद्कुद्य भगवान ने संकब लिया कि भारत वर्ष की कहीं की भी ऐसी बहन बेटियां हो जिनके माबाप नहीं है या धन के कारण उनके विभाय में बादा आती है तो सद्कुद्य भगवान ने संकब लिया कि कोई भी ऐसी बहन बेटियां हो आप उनको बागिश धाम लेकर आईए पूरी वस्ता उनकी बागिश धाम से की जाएगी और हर बस महासरवात्ति के पा सद्कुद्य भगवान बने उसी दिन सद्कुद्य भगवान ने संकब लिया कि आने वाले आठ मार्च 2023 में आप सभी के सहयोग से सद्कुद्य भगवान की किरपास से बाला जी की किरपास से 159 बेटियों का विभाय संपन करवाएंगी यह बहुत बड़ा संकल्प है लेकि पिथम दभर्षकी सिमत भागवत महापुराण में प्रवेश करते हुए सद्कुद्य भगवान के मुखार इभिन से हमां सभी कथा स्रिमन करेंगे सद्कुद्य भगवान के सी जड़ों में पराम करते हुए बोले बाकिश्व धाम सरकार की परम्पुझे गुरुदे भग भगवान सन्यासी भबा की अन्यपुर्णा माई की जैजेश्री राम राम को सी तारां काओ स्य ओंगडावाई। हो आप दिआए। झाजॅऑ ंनम को देगडावए। कभी दे जंब अले चार अप्ष्ट कुमा सुतम सोग्डम विना सिकारिकम नमा स्वर्प्यों गुरुप्यों गुरुप्यों गुरुपादुकाप्यों अचार सिद्देव स्वर्पादुकाप्यों आचार सिद्देव स्वर्पादुकाप्यों सीतानाथम समारम्भा स्री रामानंदा इमत्यमा अस्मदाचार्य प्रयंत्तां वंदे उपरंपरा लोकाभिरामं रनेरंग धीरं राजीवनेत्रं रगुवन स्रावत्रुम् कारुण्यरूपं करुना कर्तम स्री राचंप्रम् स्री राम्चंप्रम् सर्डम् प्रिकर्म् मनोज वम्मारुत्वितुल्य वेगं जितेंद्रियं भूतिमतां नरिष्टं वाता में जम्वानर यूते मुख्यम् स्री राम्दूतं सर्डम् स्री राम्दूतं सर्डम् जै राधा की प्रेमधन जै जै नवल की सोँ जै को पीचित जोर प्रभू जै जै वाधा की तुलसी तुलसी सब कहें तुलसी बंगी घास उक्रपा भई रमुनाति की सुबन गए तुलसी दा लालो देह लाली लसं अरुधरी लाली लंभू बज्रो देह दानो दगन जै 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 प्रेशं हरी कथा की रसिक तुलसी भब की राजिमती धी आजिस वासन पेथिये तेज पूंजे उपिर आजिस वासन पेथिये तेज पूंजे उपिर सितारा मैं नुमार सितारा अनुमार सितारा मैं नुमार काईए अनुमान, सिताराँ अनुमान, सिताराँ सिताराँ अनुमान, सिताराँ सिताराँ अनुमान, सिताराँ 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 कानहा तेरी यादों के नसे में हम चूर चूर हो गए लिखते रहे तुम्हें लेकन हम मसहूर हो गए तौरों हाग उठा करके वो, हो, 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 पड़े बहाओ के साथ कौन कौन भाला जी की सरण चायता है तो सागरवाने भी कंजूर नाक नाकटवा उड़ाद नहाँ बीमार जिंदिगी दबा मांग रही है मेरी रूह हर दम बागिस और धाम की हवा मांग रही है चीताराँ में हैं नुमार आट सितारां हर दोबार सितारां राजारां सितारां राजारां सितारां में हर दोबार सितारां में हर दोबार सितारां में हर दोबार सितारां में हर दोबार रामुचंद्र भगवाने की, गौमाता की, स्रीहनमान्जी महाराजे की, स्रीी सीतारामनाम भगवाने की, स्री बागेश्वरधामे की, स्रीमत भागबत महाँपुराने की, दरम श्री अनमान जी महराजे की पुझ श्री केरवनावाले महराजी की पुझ श्री मौनी बाबा जी की समस्त भूदेव ब्राम्रों की सबसंतन की अपने अपने मताई बाप की अपने अपने गुरु गोविंदे की कथा यजमान परिवार की उनके परिवार जनों की कथा में सहयोग करने बालों की कथा का बिरोध करवे बालं की भी भारत हिंदू राष्ट की सत्त सनातं धर्मि की नमह पार्वती पते हर हर मारी साधू जी परात्पर परमात्मा अकर्ण बर्मान नायक कोटि शूर समप्रभा भगवान अकारंट रपा करने बाले दयालू स्री दिना नात्य अनंता अनंद जिन में ब्याप्त हैं आनंद के परम्शुरूप हैं अनंद कंद स्री सच्चत अनंद भगवान स्री रवनात जी के पाद कमणों को हम सब साश्तां दन्नवत प्रणाम करें कता के सबसे बड़ी हाँ वक्ता सबसे बड़ी हाँ स्रोता इस संसार में अनंत भलबंत स्री हनवंत लाज जी जरकार ऐसे बागेशुर अनवान जी के चरनों को भी प्रणाम पुझ्यपात स्री दादा गुरु सब्गुरु गुवान स्री सन्यासी बाबा बागेशुर बाला जी के चरनों को भणाम आप सबसे प्राथना है दास पर अपना अनुग्रहद करो एवं किसी ना किसी रूप में यहाँ आकर के ब्राज मान हो संतों की पाबन भूमी धर्म की नगरी लोग भावना में जैसे कहते गागर में सागर ऐसे ही है गागर का सागर आज सागर भी गागर में हो गया राम में कृष्ण भक्ती से ओत्प्रोत होने के लिए हम सब हम सब बहरिया किस पावन प्रांगड की धरा पर बैठे हुए हैं सागर की वो भूमी जो हमारा भी संभाग का जिला है और सागर का नाता भी हमारा बड़ा पुराना है ऐसी पावन धरा की रज को मस्तक पर लगा करके प्रणाम करते हैं हमारे संवक ब्राजमान सभी संद भगवानों के चर्णों में नाक रगड के दन्वत परणाम सुई कारोदास का हुद्ध ब्रांगरों को प्रणाम एबं तीनों पंडालों में जो जहां बैठे हैं कुछ बैठे हैं कुछ खड़े हैं फिर भी कुछ अड़े हैं बात बात कुछ लोग लड़े है फिर भी बाला जी के दर्वार में पड़े हैं फिर भी पड़े हैं क्योंकि इनके हिदय में राम नाम जड़े हैं इसलिए दर्वार में पड़े हैं जो जो जहां ब्राजमान है स्री सिताराम भगवान को ध्यान करके कलीकुल सेखर पाबनावतार परम पुजपात स्री अनंतानंद स्री गोस्वामी तुलसिदास्ती के एक पंक्ती के साथ आज की चर्चा हम प्रारम करते हैं सियाराम मैं सब जग चानी करहों प्रेना जो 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 पानी करहों प्रेना जो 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 पानी सिताराम सिताराम सीताराम सीताराम अरे जो रसे मोला CT futura कर अभ लगो सागर में बैठे तो पहले लग रहाँ तो गागर में बैठें धन्न भाग हमारे जो हम सागर पधार धन्न है हनमान जी की कृपा इस कथा का पूरा स्रेश परम्पुज्य स्री केरवना वाले महराज जी अड़ गयते के नहीं आपको तो कथा करनी ही पड़ेगी उनके चरणों का प्रताप और संसों की आग्या हम टाल नी पाए तो कथा के निमित रूप में हमारे किरवना वाले महराज जी के बड़े ही प्रिय स्री भूपिंद्र जी आपका पूरा परवार आपके दोनों बच्चे धन्न हैं आप लोग धन्न हो जो कथा के यजमान बन कर कि आप समूचे सागर को राम में बनाने की तैयारी करवा रहे हैं तो निमित में तो ये यजमान है लेकिन सची ये है कि ये कथा हम समूचे सागर के सुनाने के लिए आए बागे सुधाम सिस्समंडल सागर को बहुत पुराना कई लोग दिनों से लगाता महराजी कथा दे उन्हें दीन ही महराजी की आग्या टाल नहीं पाए सो द्वंद हो गया हमारी भीतर लेकिन हमने का कोई वात नहीं ये कथा किसी एक की नहीं ये कथा सब की होगी सागर में इसलिए सब को सुनाने के लिए हम आएंगे तो समूचे बागे सुधाम सश्मंडल सागर हमारे फूर्व में जो सुत्र कथा का पकड़ा था वो ये था भगत की बस में है भगत की बस में है अरे भगत बिना ये कुछ भी नहीं है भगत बिना ये कुछ भी नहीं है भगत की बस में है भगत की बस में है भगत की बस में है ये पिछली कथा का सुत्र है लेकिन इस कथा में सुत्र बहुत अच्छा है आपको सुनकर बढ़ा अनन्द आएगा अंतर क्या दोनों की चाहिर में बोलो एक प्रेम दिवानी एक प्रेम दिवानी एक राधा एक दिवानी अंतर क्या दोनों की चाहिर में बोलो एक प्रेम दिवानी एक प्रेम दिवानी एक राधा दोनों की चाहिर में बोलो इक प्रेम दिवानी एक राधा दोनों की चाहिर में बोलो प्रेम दिवानी एक प्रेम दिवानी एक राधा दोनों की चाहिर में बोलो हन्मान जी की पेरणा से हमसे जो भी बनेगा साथ दिन तक इसी विषय को केंद्र में करके होगी तो भागबा वैसे हम महराजी से प्रातना कर प्रातना कर रहे थे हबीकर अगर महराजी आपकी आगया हो तो लेकिन भक्तों के भाव के मत होते हैं जो हम से भाव बनेगा हम ठाकुर जी के चरणों में समर्पित करेंगे ना मैं मीरा ना मैं राधा फिर भी स्याम को पाना है ना तो हम मीरा है ना हम राधा है फिर भी हमें घंस्याम को पाना है और स्याम को पाना है तो हुने लगता है या तो राधा बनना पड़ेगा या मीरा बनना पड़ेगा राधा होना सरल है मरा जी राधा होना सरल है मीरा होना कठिन इसका मतरब यह नहीं किसली राधा जू जो जोटी है मीरा बनना नहीं राधा ने तो कृष्ण की उपस्थती में से प्रेम किया मेरा ने तो 5,000 वर्स वाद गविन्द प्रेंग किया अपस्थतसी में तो मुहबत हो सकती जो सन्मुक हो उससे प्रेंग किया जा सकता है लेकिन जो सामने भी न हो और महबत ररकरार हो तो समझ जाहिएगा उसकी महबत महबत भी महबत से उची है साथ इसलिए एक राधा एक मीरा दोनों ने शाम सोचा अंतर क्या दोनों की चाहर में वोरों दोनों की प्रेम में अंतर क्या है हमारा मानना है एक को मिलने के बाद कृष्ण का वियोग हुआ लेकिन एक को बिना मिले ही वियोग के बाद संयोग हुदा है राधा मिलकर बिछुड़ी है मीरा बिछुड़ करके मिली राधा ने मिलने के बाद आसु बहाए मीरा ने तो जन्म लेते ही आसु बहाए धन्म है मीरा मेबार की भक्ति मता मा का मीरा इनकी भक्ति का क्या कहना बैठी संतों के संग रंगी मोहन खेर वो तो गली गली हरी उनन गाने रगे ऐसी लागी लगन लागी लागी ने लगन कृष्ण प्रेम मई राधा राधा प्रेम मयोहरी जीवने धने नित्यम राधा कृष्णर गतिर्म एक बात यहां पर उठती है भगबान न जब स्री राधा जी से प्रेम किया तो विबाह रुकमनी जी से क्यों किया विबाह भी करना चाहिए बात बहुत अच्छी तरक लोगों का अच्छा है लेकिन हमारा मानना है विबाह दो लोगों में होता है दो आत्मा एक हो उसी को तो विबाह कहते हैं अच्छा लेकिन अब आज कल तो बड़ा उल्टाई जमाना है पहला बड़ा सीधा जमाना था दो आत्मा एक होती थी तो उसे कहते थे विबाह है अब आज कल तो कई लोगों के ऐसे विबाह होते हैं कि दो आत्मा हैं तीन हो जाती है एक नहीं होती है एक दन हम बैटे बैटे सोच रहे थे कि अब बिबाह है नहीं अब भी आह करना चाहिए जिन्दगी वर रोव तही रात रहा है पहले तो दो आत्मा एक होती थी अब दो आत्मा तीन हो जात मेरे दिल के टुकुडे हजार हुए अब क्या कर से लोग कहते हैं कि प्रेम भगवान ने मेरा राधा से किया तो विवाहर रुकमनी से क्या है हमारी मती का उत्तर सुने विवाह दो लोगों में होता है हमारा मानना है कृष्ण राधा में अंतर आए नहीं है क्रिश्न ही राधा है और राधा करश्न ह्पर दोन वे विवाह कहां से दॉचा है कर दी कृष्णे मैं प्रेम मैं राधाा सो से राधा प्रेम मयों हरी मैये कि दंद धनेम लाधा कृष्ण गतिलमा राध्या साध्यम साध्यनम यस्च राध्या मंत्र उराध्या मंत्र दात्री चराध्या सर्वं राधा जीविनम् यस्च राधा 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 वाचिकं तश्च सेशं प्रेम तो बस प्रेम है इसमें कोई अंतर नहीं है प्रेम तो बस प्रेम है इसमें कोई मंतर नहीं है प्रेम दोनों का अदुतिये है राधा रुमीरा प्रेम दोनों का अदुतिये है इसमें गिंचत मात्र अंतर नहीं है राधा का जो प्रेम है वही मीरा का प्रेम बस बात इतनी सी समझना है राधा और मीरा के प्रेम में कि मुहबत में टाइम की आवर्शक्ता नहीं है राधा ने कृष्णी की उपस्तती में प्रेम किया मीरा ने पांच हजार वर्स बाद भी प्रेम किया पर मेरा ने ऐसा प्रेम किया मानो आज भी निधिवन में मेरा कनहिया बासुरी बजा रहा वो तो कहती थी आज भी मेरो तो गिर धर्कुपाल मेरो तो गिर धर को पाल दूसरो ना कोई जाके सिर मोर मुपुट मेरो पति सोई मेरे तो गिर धर को पाल दूसरो ना कोई मेरे तो गिर धर को पाल दूसरो ना कोई मेरे तो गिर धर को पाल दूसरो ना कोई भगवान के प्रेम में तो कोई उप्सन है भी नहीं क्योंकि भगवान के जैसे सिर्फ भगवान है भगवान के जैसा दूसरा कोई नहीं मेर्ता की परंभक्ति मता माता मीरा भाई और मीरा भाई को बच्पन से ही गोविंद की लगन लगई मीरा भाई के पिता मा का नाम स्री दूधा जी महराद मीरा भाई के पिता मा का नाम था स्री दूधा जी महराद डबलिंग कम पम श्री दूधाजी महराज चतर भुज नात मंदर के भुजारी थे एक दिन बीमार पड़ गए दूधाजी बीमार इतने हो गए कि चलने में भी बड़ी दिक्कत नहाए तो बिलकुल नहीं गाउं के लोग मिलने आए गाउं के लोगों ने कहा बीमार हो गए बीमार हो गए क्या बात है स्री दूधाजी महराज बोले पेट खराब है बोलो सीता राम अब इसनान नहीं करेंगे तो चिंता क्यों कर रहे है बोले चिंता इस बात की है कि स्री ठाकर जी को दूध कौन पिलाएगा वहीं पर ननी सी साथ वर्स की बाल का भक्ती मती माता स्री मीरा भाई खड़ी हुई थी स्री दूधाजी महराज ने साथ वर्स की बाल का मीरा भाई से कहा मीरा आज दूध का भोग तुम जाकर के लगा मीरा भाई ने हाथ में कटोरा लिया दूध का पितामा दूधाजी की आग्या मान कर हाथ का कटोरा दूध में ले करके स्री चतरभुज नाथ मंदिर में गई मीरा जाकर के कटोरा रखा हाथ जोड़ के कहा सरकार मैं पितामा दूधाजी की नाथनी मीरा हूं और आज उनकी तबियत ठीक नहीं है हमको भोग लगाने भेजा है लीजे और दूद को पीजिए घंटिया बजाई ननी सी साथ साल की बाल का वो बिधी तो कुछ जानती नहीं थी अचा बात भी सही है जो बिधी जानता वो केबल बिधी ही पूरी करके आता मीरा भाई कोई बिधी नहीं जानता मीरा ने देखा दूद का कटोरा जियों काते हूं भगवान पी ही नहीं रहे ननी सी बाल का उसे लगा भगवान आज ना राज क्योंकि बिधी से परचत नहीं उसे क्या पता कि भगवान दूद कैसे पीते हैं मीरा भाई हैं जोड़ करके भगमान की तरफ स्री चत्रफुजनात की तरफ देख करके कहती सरकार हाँ जोड कर गाने ले थेतो आरोगनी मदने गोपाल कटो रॉलाई दूध को बरो थेतो आरोगनी मदने गोपाल कटो रॉलाई दूध को बरो गै चो रो लाई दूद को भरो ओ ठे तो आरो गैनी मदने को पाले गै चो रो लाई दूद को भरो हाथ जोड़ करके भगवैन की तरफ देख करके कहती है भगवैन हम दूद का कटोरा लाए पियो दूदाजी मन आई भिलाबन जब मैं आई चाल हमको दूदाजी महराज ने भेजा है और आज पितामा की तबियत खराब हमारे हाथ से पियो पितामा की तबियत ठीक नहीं है भगवान तो भगवान है भगवान जहों के तेओं बेटे दूद का कटोरा जहों का तेओं रखा मीरा भाई की आखों में आशू आ गए मीरा भाई बोली दूदाजी मन आई भिलाबन जब मैं आई चाल धौली धेनू को दूदे गरम कर लाई मिस्री डाल धौली धेनु को दूधे गरम कर लाई मिस्री डार मीरा कहती है मीरा कहती है कि हम धौली और धेनु गाय की दूध में मिस्री डाल करके लाए है पी जी यह भगवान नहीं पिया कटोरा जेओं कातियों रखा मीरा को लगा भगवान रूठ गए क्यों ना रूठे गाव क्यों ना रूठे गया ते मेरतिया भगवाने कटो रोलाई दूध को भरो क्यों ने रूठे गया मेरतिया भगवाने कटो रोलाई दूध को भगवाने अब बिल मीरा मनाने लगी किसी भी दिर रूठे गया गोछो गाला कारण को हो महराज आप किस कारण से रूठ गए जो हमारे हाँ से दूद नहीं पी रहे एक बात बोलें हमारे पितामा के चकर में मत रहना आज उनने नहाये ही नहीं है और वो आएंगे ही नहीं और नहीं आएंगे तो भूके ही रह जाओगे अगर नहीं पीओगे चोटी सी बच्ची है तो भगवान को ऐसे ही मनाने लगी हाँ जुड के मीरा कहती ही महराज तो मैं अगर आदत हो के हमारे पितामा दूधा जी आएंगे कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि भी बीमार पढ़ गए पेट खराब है उनका बीमार पढ़ गए उनने नहा नहीं नहीं है और यह सुनान नहीं करेंगे तो आएंगे नहीं किसी बिदे रूठ गया आच्छो गाला कारण को हो महराज अच्छा हम नए पुजारी है इसलिए रूठ गए होगे लेकर दूध कटोरो धरो सामने पीवड दी कई लाज महराज दूध का कटोरा सामने है अब पीने में क्या लाज है लेकर हम एक बात बोलें अगर आज भूंके रह जाओगे ना तुझे आपके मोटे मोटे जो गाल है ना भूंका मरतारी भूंका मरतारा चिप जासी दूनों गाल कटोरो लाई दूध को बहरो कटोरो लाई दूध को बहरो मीरा भोली आप अगर आज नहीं पीओगे तो जो आपके ये मोटे मोटे गाल है यह चिवग जाएंगे कमजोर देखोंगे यह जो भरे भरे आपके गाल दिख रहा है चिवग जाएंगे भगवान भी बड़े सहज हैं सहजता से भगवान प्रसन हो जाते है भगवान के पास में सहजता की प्राथना पहुँँच जाती है एक संथ कहते थे प्रभू मंजूर करता है प्रात्ना जब दिल से होती है प्रभू मंजूर करता है प्राथना जब दिल से होती है मगर मुश्किल तो ये है कि ये बड़ी मुश्किल से होती है प्रभू मंजूर करता है प्राथना जब दिल से होती है लेकिन मुश्किल तो ये है कि ये प्राथना बड़ी मुश्किल से होती है मीरा गाई ने कहा मूखा मरतारा चिपजासी दूनों गाले कटो रोलाई दूद को भरो आपके गाल चिबग जाएंगे भगवान इसी सरलता पर रीज गए जो भगवान बड़े बड़े योगियों के चित्त में प्रगट नहीं होते धन्य है मीरा के सामने साथ साल की अवस्था में ही इसी भाव के साथ चरित्र के रूप में प्रगट हो गए आहाँ भगवान ने गटगट दूद पी दिया और दूद पिया से एक बूंद नहीं छोड़ा मीरा बोली लगता है जाद ही भूंके थे इसलिए तो हम पहले से चिला रहते कि देर में मत पी अब लेो हमें भी नहीं छोड़ा कम से कम दो भूंद ही छोड़ दे कटोरा लिया उसे लगा भगवान पीते ही ऐसे होंगे मीरा है चोटी बच्ची है बापेस आई पितामा दूदा जी ने पूंचा प्रसाद ले आओ मीरा वाई बोली बचो हो है सो दें पितामा ने पूचा गया का बोले गया पी गया गया नहीं पी गया कौन भी तुमारे सरकार मीरा वाई लेकिन जब आने लगी भगवान के रूप को देखा मधर मुस्क्राहट को देखा काले भंगराले बालों को देखा तो मीरा आते समय भगवान से कहती हे भगवान आपका ये जो नटखट रूप है इसके दर्सन हमें रोज होते रहें पर कैसे होंगे पितामा आज बीमार हैं कल ठीक हो जाएगे हमें तो आने नहीं मिलेगा अब मीरा कितनी भोली है जरह देखना मीरा प्राथना करती है भगवान हमारे पितामा बीमार ही बने रहें बीमार बने रहेंगे बीमार बने रहेंगे तो कम से कम नहानी पाएंगे और भगवान ऐसे बीमार बनाना कि वो सफरी ना पाएं पेट एकदम खराब ही राग है एकदम लग है सुपर फास्ट एक्सप्रेस चलता ही रहे बोले कम से कम नहाएंगे तो लो भगवान भी बड़े हसे भगवान इसे भोले लोगों पर बड़े जल्दी रीज़ जाते हैं भगवान हस करके बोले मीरा चिंता मत करो इसके लिए तुम्हारे पितामा को बीमार नहीं पड़ना पड़ेगा हम ऐसी कोई लीला करेंगे कि तुम रोज हमारे पास आती रहोगी दिमाग बाले तो दिमाग से खेलते दूधा जी बोले दूध का प्रशाद कहां गयो मीरा बोली गोई पी गयो दूधा जी बोले हमें इतने दिन हो गये प्रशाद लगा उत लगाओ एक बूननी घटो हुआ रूधा बताओ जी डेवी जी 7 s अल की हैं पूरा प्रशाद बोला ओढ़िma जहें गलत बात दूधा जी बोले ऐसा नहीं हो सकता है मेरा बोली aa सइन हो गया तो बहलें कहुँन नहीं हो सकता लेकिन अब तो हो गया तो जो गावाले देख नहीं आए थे बड़े-बड़े लोग उन्हें ने कहा कोई बात नहीं बच्ची है छोटी सी बच्ची है पी गई होगी जूट बोल नहीं हो दूदा जी बोले बात उसकी नहीं है दूद खुब पी जाए लेकिन ज दूदा जी ने कहा कि देखो एक बात है सच बात है सूरदास बाबा कहते हैं सूर ताहिक की गती कौन बखाने गोविंद की गती गोविंद जाने भगवान की गती को तो भगवान जान सकते हैं कौन जान सकता है मीरा कहती हमने नहीं ठाकुर जी ने पिया तो दूदा जी न जिसने एक बार पिया वह बार बार पियेंगे मीरा ने कहा क्यों नहीं पियेंगे बार चलो अब हमारे सामने पिला कर बताओ भी हाथ में फिर कटोरा लिया अब तो तमासा देखने वाले भी लोग आगे और तमासा देखने वाले आते ही एंसी जगहों पर इन्हें भगमान से कोई मतलब नहीं है जिस दिन तुम्हें तमासा दिखाना हो यहां पंडाल अभी तीनों फुल बरे पूरा ग्राउंड पूरा सा का कटोरा लेकर के चतरफुजनात के मंदर में पहुंच पर लिया भगवान के सामने रखा हाथ जोड के बुली हमें तो भरोसा है ने भरोसा नहीं फिर से पी जाओ और सुनो पिछली बार जैसा देर मत कर जल्डी पी जाओ लेकिन कोई उत्तर नहीं दूद जिंकाते हो रखा मेरा भाई की आँखों से आसु आने लगए कि मेरे तो गिरधर गुपाल दूसरों ना और मेरे तो केबल आप हो दूसरा कौन है और आज अगर जग यदि अवं त़ारोग है नहीं तो हसी करेंगे लोग एक है अधाकुर आज अगर आपनों दुबारा दूद्ध नहीं पिया है ये ये सब लोग हमको जूटा मानेंगे हमारी हसी होगी या मेरी हसी नहीं तेरी हसी है, मेरी हसी नहीं है, तुम्हारी हसी है, दूद नहीं पिया भगवान, अब तो जर जर करके मीरा रोने लगी, पितामा और पितामा के साथ गाउँ वाले जो लोग तेखो तमासा है बच्ची है जूट बोलती है पितामा दूदा जी नाराज हो अरे पी नहीं था तो बता देती जूट क्यों बोली मीरा आखों में आशु भर करके गोपाल की तरफ देख करके रहने लगे ए गोपाल ए गोपाल लाखों लाज हमारी राखों लाज हमारी राखों लाज हमारी आज आप हमारी लाज बचाओ आखों में आशु भर कर रोने लगी और बेहौस होने लगी मीरा बेहौस होने लगी और बेहौस होंकर गिरने लगी जिस गोपाल ने एक उंगली के उपर गोबर्धन परवत धारन किया था उन्हीं गोपाल से रहा नहीं गया वो चार हुजा वाले प्रगट हो गए वो चारों हातों से मीरा को सम्हालने चलिया भगवान में हाथ से उठाया मीरा वाई को और गटगट करके सबके सामने दूद पिया एक बात बोलें समलकर बैठना जलकर देखने बालो मुझे समलकर बैठना जलकर देखने बालो मुझे तमासा खुद न बन जाना तमासा देखते देखते तमासा खुद मत बन जाना तमासा देखने वालो समल कर बैठने ज़रा तमासा देखने वालो मीरा का तमासा देखने आए तो खुद तमासा बन गें यही भक्ती की भक्त का सिधान्त है भगवान का यही से जानत है मीरा गिरने लगी गोविंद बचाने आए पिर क्या दूदाजी महराज की आँखों में आशू आ गए धन्न है बिटिया जिनको कई सालों से हम दूद पिला रहे पर आज तक डरसन नहीं भए पर तुम धन्न है और उसी जिन से मीरा गोविंद की हो गई और गोविंद मीरा के हो गई और यहीं पर राधा और मीरा के प्रेम की अंतर यहीं से दिखाई परता है दोने के प्रेम का अंतर यहीं से प्रारम होता है कि मीरा ने तो प्रारम ही रोकर किया बिरह के साथ राधा का प्रारम बिरह के साथ नहीं है लेकिन मीरा का प्रारम बिरह के साथ है हमारा मानना है अंतर में राधाव मीरा में राधा अगर बिरह है तो मीरा बिरह की ज्वाला है राधा अगर बांसुरी है तो मीरा उसका स्वर है राधा अगर गोविंद का गीत है तो मीरा गोविंद का गान है राधा अगर गोविंद की भूख है तो मीरा गोपाल की प्यास है राधा अगर गोविंद की चाहत है तो हमारी मीरा भी गोविंद की रूह है हमारा मन है राधा अगर आशू है तो मीरा उस आशू का बिंदू है मीरा का प्रेम बड़ा लेकिन राधा के प्रेम भी कम नहीं स्री शर्वेश्वरी जुका हमारी प्रिया जुका प्रेम भी कम नहीं इन्होंने भी सौ साल ब्योग सहाब स्री दामा के स्राप के कारण सौ बर्स का ब्योग सहाब एक बार भगवान कुष्ण बिहार कर रहे थे राधा को गुमान हो गया उल्टा सिधा बोल दिया स्री दामा ने सुन लिया और स्री दामा ने भी उल्टा सिधा स्री प्रियाजू से बोल दिया तो राधा रानी जुने स्राफ दे दिया जाओ तुम पर्द्वी पर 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 राक्षस बन जाओ और जब स्री दामा को स्राफ मिला तो स्री दामा ने भी स्री प्रियाजी को स्राफ दे दिया आपने हमें स्राफ दिया हम भी स्राफ देते हैं जाओ तुम्हारा हमारे कनहिया से सौ साल का व्योग हो जा प्रिज में मीरा राधा ब्रंदावन में सौ वरस तक भगवाएं मुस्टे दूर रहें कि महराज्जी आज भी ब्रंदावन में जहां गोपियां और राधा बैठकर के रोती नहीं ऐसा माना जाता है आज भी वहां का पानी खारा है इतने आसू बहाए तो राधा ने भी खुब आसू बहाए लेकिन मीरा ने भी कम आसू नहीं बहाए राधा ने अगर प्रेम रस पिया तो मीरा ने बिस पान किया राधा ने तो प्रेम रस पिया है लेकिन हमारी मीरा ने तो बिस का पान किया जहर को भी पिया लेकिन जहर का प्याला भी गोविंद की कृपास से अम्रत बन गया यही भक्ति का सार है जिसकी चाहत में परमात्मा की चाहत में दुख भी सुख बन जाता परमात्मा की प्रीती में संकट भी संकट मोचन हो जाते हैं संकट अगर हो वो भी संकट मोचन हो जाते हैं तो राधा मिलकर रोई मीरा मिलने के लिए रोई राधा भगवान के पीछे लट्टू है राधा के पीछे कई बार माधो लट्टू है लेकिन मीरा तो सिर्फ माधो पर ही लट्टू है एक अंतर राधा जुन ने जब अपना सरीर पूर किया तो राधा के सरीर में हमारे ठाकुर जी बिलाई हुए लेकिन जब मीरा ने सरीर पूरा किया ठाकुर जी बिलाई नहीं हुए मीरा कृष्ण में बिलाई हुए और दोनों के प्रेम में कोई ज्यादा अंतर नहीं दोनों का प्रेम अपने आप में ही सर्वो परी है हम दोनों में मत भेद नहीं उत्पन न करना चाहेते हैं लेकिन इस प्रशंग को हमने इसलिए उठाया कि रोज एक-एक मीरा चरत्र को अगर सुनेंगे तो हमारे अंदर मे मीरा का भाव प्रगट होगा और गोविंद की हमें प्राप्ति हो जाएगी इसलिए हमने यहां की कथा का सुत्र निकाला अंतर क्या दोनों की चाहें में बोलो एक प्रेम दीवानी एक तरस दीवानी एक जीत नमानी एक आर दीवानी एक राधा एक मीरा तो ने श्याव को चाहा अंतर क्या दोनों की चाहें में बोलो एक प्रेम दीवानी एक तरस दीवानी कल कथा में दूसरा भाव मीरा और राधा पर लेकर बैठेंगे आज भागवत में प्रारंब करने के पहले भगवानी के एक को गुन गुना कर भागवत कठा में प्रिवेश करते हैं इसी भाव पर हम लोग साथ दिन तक चर्चा सुनेंगे प्रजैसी ठाकुर जी की इच्छा होगी है जैसी बाला जी की अनुकंपा होगी उस भाव को आँगे बनाएगे चाहे फासी लगे या लगे हत कडी चाहे फासी लगे या लगे हत कडी चाहे फासी लगे या लगे हत कडी मेरी बांके प्हारी से अकिया लगे मेरी बांके प्हारी से अकिया लगे हाप करके पिर पिर थाम बिहारी दालकी सखी को पुल नगरिया को जोगी हूँ मैं सखी को पुल नगरिया को जोगी मैं प्रेम घर उनके घर पे बनोगी मैं वहाँ कीलतन करूँगी खड़ी खड़ी वहाँ की तन करूँगी खड़ी खड़ी अच्छा किस-किस की अकियां भाँ के लिए हारी से लड़ी बड़े कंज्यूस जो तालीना वजाओ से अपने अपने बगलवाले की कसमें एजो दाग अनुहाँ चाहे पासी लागे आलागे हत-कड़ी शाहे भासी लगे आलागे हत-कड़ी मेरी बांके विहारी से अकियां रड़ी मेरी चेल विहारी से अकियां रड़ी मेरी नेनों में घर है तेरा सावरी मेरी नेनों में घर है तेरा सावरी तेरे नेनों से नेना मिले हर घरी मेरी बांके विहारी से अकियां रड़ी मेरी चेल विहारी से अकियां रड़ी मेरी चेल विहारी से अकियां रड़ी मेरी बिन्ती बिहारी जी सुन लीजिये मेरी बिन्ती बिहारी जी सुन लीजिये अपने चरणों की दासी बना लीजिये अपने चरणों का चाकर बना लीजिये चोड़ सारे बंधन को सरण में पड़ी मेरी बागे विहारी ते अकिया नड़ी मेरी बागे विहारी ते अकिया नड़ी मेरी बागे विहारी ते अकिया नड़ी ओ चाहे फासी लगे या लगे हत करी मेरी बागे विहारी से अकिया नड़ी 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 ब्रिंदावन विहारी लाले की जै भागवत महापुराने की बैठ जाओ चाहे फांसी लगे या लगे हत नड़ी मेरी बागे विहारी से अकिया नड़ी हम आप सब्ताहिक स्रीमत भागवत कथा कि प्रधम दिवस में हैं भाश्यते सर्वे बेदे सूगी यते नारद आदिभी वदंती त्रशुलो के सूँ तरंती भाव सागिरा स्रीमत भागवत महापुराण एक एंसा सद्ग्रंथ जिसमें 335 अध्याय हैं अठारह हजारिस लोक हैं द्वादस इसकंद है और महाराज भागवत के अक्षर अक्षर में हमारे गोविंद की स्यामलता समाई हुई है क्या कहना भागवत का महाराज ये कोई कुस्तक नहीं है कोई किताब नहीं है कि साथ दिन कर लिया राधे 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 बाद में सब आधे आधे कई लोग एंसे भी होते ही सागर में भी एंसे ही सागर की मत पूंचो सागर का चंगीला हमारा एक चेला है चंगीला आजकल यहीं सागर में रह रहा है भोपाल रोट पे भोलना इन पे सागर का चंगीला इतना बिच्ट्राद्मी इतना बिच्ट्राद्मी कोई काम नहीं करता उसने एक मंत्र सीख रखाता जाड़ा लगाने कोई भी आवे नीम का जो लौचा होता है नीम का कौचा निकाले लौचा बस मंत्र लगा भे जाड़ा लगा बरसात आगई पत्री ने कहा दिन बर जाड़ते रहते हो खपर च्छाओ बरसात आप अपत हो जाएगी बरसात में पानी नीचे आएगा तुम दिन भर यहीं करते किसी का पेट दर्द तो ठीक है दांत भी दर्द हो वैं सोई वो कहें कोई दिक्कत नहीं बैठो बैठो ऐसे दांत निकाला है अच्छा बताओ दर्द गाओ आज मीं बोलो दर्द नहीं गाओ डाड़ चली गई बड़ा बचत्रा पत्नी बड़ी परेसान बरसात आई बरसात में तो अब जब खपरी ठीक से नहीं रखे तो पानी तो नीचे आएगा लेकिंगे यह आदमी इतना आल सी फिर भी दर्बाजे पेटा नीम का लौचा लिए कि कोई आए तो फिर जाड़ा लगवाए एक आद इसने नीम का लौचा लिए मंतर वाले ऐसे बगरते ही है तो पत्नी न धुड़ा को और कान लगाया कि क्या है कि इतने दिन हो गए हैं मंत्र नी सुन पाए और कैई लोग जो मंत्र वाले होते हैं जहारा लगाने वाले हैं अुए हम जमीं ठट्री के बड़े पहले मकान तो बांध ले कि अ जैसे भी कई लोग वो तो जिनसे चोटे-मोटे काम तो होती निया पर बड़े काम करते रहते हैं बाणी में बोलो सीता राम खेर सागर के लोग ऐसे नहीं है यह तो हमने श्री लंका वालों की बात बताई है आप लोग तो बहुत सज्जनों क्योंकि हमें अभी छे दिन टिकना है यहां कथावी करनी साको सल पतों चले कलाई टमाटर घलन लगें इसलिए आप लोग तो बहुत अच्छों लेकर धन्य है स्रीमत भागबत महापुरान स्रीमत भागबत महापुरान में हमारे किबल गोविंद की कथा नहीं है ना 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 गोविंद तो सहारा है यह तो भगतों की कथा से भरी हुई भागबत है इसलिए इसका नाम ही है भागबत एक बात और महाराजी जो भागबत सुने संसार से हमारे गुरु जी कहते थे संसार से भाग मत इसलिए कथा सुनो भागबत किसे हमको समझाते थे बोले बेटा हमारे दादा गुरू अओ सन्यासि बनकर के तो जीना बहुत सरल है लेके करफ republican रहे कर लोगाई की गाली सुनकर जीना बढ़ा कट है हमने का मतलभ बोले बेटा यह सबसे बड़ी तपस्या हे इस से बड़ी कोई दूसरी तपस्या नहीं है हमने पहुत अच्छी बात है लेकर हम पर पूचा गुरु जी इस क्लिंद से बहुत अच्छी बात कही है बोले ग्रहेस्त से भाग जाओगे थ हाग मत कहोगे लेकिन जी अक्षा अगर तब करके परमात्मा को पाजाओगे तो भागबत से ही पापा एंने ऐसी भागवत भागवत के अक्षर अक्षर में हमारे भगवान बैठे हुए हैं भागवत का पहले तो भागवत लिखी जब बेदव्यास जीन है तो नाम लिखा भागवत भगवान के पास गए महराज भागवत लिख दी आपकी भगवान बोले बहुत अच्छी बात है स्री लक्षमी जी उसे बोले देवी जी देखो हमारा गरंत भागवत लिख गया है इसमें तुम्हारा भी नाम है करपा करो लक्षमी जी बोली महराज अगर हमारा नाम होता तो मुक्षबोड पर नाम लिखा होता है इसमें तो भागवत के बाल आद आपका ही नाम है भगवत अब अओड देव्यास जी ने कलाका प्रियोक किया भागवत के आंगे दो नाम और जोर दिये स्री मद स्री और मद का प्रयोग कर दिया स्रीमाने क्या स्रीमाने लक्षमी मद मद का अर्थ दो तीन अर्थ हैं पर एक अर्थ समझे लो मद का अर्थ खुमारी पिबत रामरस चड़त खुमारी खुमारी का मतलब ना बेहौस ना पून हौस उसके बीच में जो जी रहा उसी का नाम है खुमारी ना पून बेहौस होब है ना पून हौस में रहे उसके बीच में जो जीता है उसी का नाम खुमारी है भक्त भी ऐसे होते हैं ना वो संसार में जीते हैं न भगवायन की भक्ति में बिलकुल डूबते हैं बीच का बीच रस गोविंद के नाम का लेते हैं इसी का नाम खुमारी है मदकार हुमारी फिर भागबत में कितने अक्षर है कितने अक्षर है चार कितने बोलो कंजूज होगा खापी के आए ब्रत भागबत में कितने नाम में पहला कौं सा भासे भक्ती वा से क्या होता है अच्छा भक्ति केंसी होनी चाहिए हमाला लेली तो क्या भक्ट बन गए है लगे कही लोग थुता राम सिता राम सिता राम है समोसा बन गए लिया HC-1 एक एक हमारे महत्माजीते हमारे कुम्ब में गए हम भी गए वो भी गए प्रियाग दॉछ का कुम्ब हम तो बड़े खुरा पाती आदमी कुम्ब में जाकर के बड़ी आ महात्मा उन्हें गभडी वनवाई खीर वनवाई चमचम बनवाई रस गुला वनवाई एक महत्मा भजन कर रहे थे हमने बड़े बिनोद में गया उंके यह नहीं महलाजी को सुगा रहे कि इनना देव हमें लेए उनके लिए भी थाली लगकर आई हमारे लिए भी हमारे बड़े नैपाली बाबा हमारे बड़े पृए नैपाली बाबा बो बैठे माला जंपर रहे थे यह बोलेंगे नहीं माला उस इपर है हुँ है अच्छला की बड़ी ललक अ जो परोस रहे थे हम ने उन्से एतर अधर अधर मतले जाओ हम के उनको सुगर है सुगर है इदर ले आओ हमारा एतना कहना को उन्हें माला प्हेंग को नियुक्ताइब कर रहे ते तुमने सब भुड़ो वादिया अब इसे कहो इसे कहोगी प्ती नहीं ने बोजन जी भक्ती नहीं भक्ती का मतलब है जब भगमन नाम का रस्पी है किसी की याद ना रहे हैं पर इक्छित जीन सात दिन तक भगवान की कठा को सुना अखंड ना भूंक की टेंशन ना प्यास की टेंशन ना क्लोध मत्सर ना लोब ना दंब न does ना सात दिन तक देखो भगवान की कठा में इतना आनन्द हैं हम लोग 2 गंटे से बैठे हैं ना प्यास लग रही ना भूख लग रही ना नीद लग रही इसी का नाम तो भक्ती है कि भक्ती जब दिल में प्रवेस करती है तो सब अपने आप पूर हो जाता है और जो दिल से नहीं सुन रहे उन पर पूछो कीड़ा सोकाट ला अरी यार जो बताओ के बज़े गए कई लोग ऐसे होते हैं कथा होत के बीच में पाप उठें अकुलाएं या सोबें या लड़ परें या उठकें भग जाएं भागबत में चार अक्षर भागावाता पहला अक्षर कौन सा है भाग भाग से होती है भक्ती भक्ती कैसी हो जिसमें दिन ना रात गोविंद की याद बनी रहे इसी का नाम भक्ती है दूसरा अक्षर क्या है बोलो गाग गा से होता है ग्यान अग्यान के इसाथ है ग्यान ग्यानी कौन है हमारे गाओं में एक ब्यक्ती ने नई नई एमे करी उस समय में पढ़ाई की बड़ी कीमत थी अब तो एमें भी बड़ी सरल हो गई हमाई जैसे ठलुगा भी ये करें बैठें का उस जमाने में पढ़ाई की बड़ा महत्तु रहता था हमारा जी यहाण में और हमारे गाओं एक द्यक्ती ने नई नहीं करी एमें गांवाले बोले भई बहुत पड़ा लिखा लड़का है अमके ने बहुत पड़ा लिखा है में की छतरपुर हमारा जिला लगता था उतने बाहन नहीं चलते था वह में करके छतरपुर से गांव आया घरवालों ने ढोल नगाड़े बजवाए ठीका लगाए हमने भी सोचा दूसरे दिन देखें हैं में बाल आज भी होता कैसा है दूसरे दिन हम भी पहुंच गया हमने का अच्छा जी सिताराम हाँ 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 आओ महराज पंडी जी पंडी जी आओ बैठो बैठो हमने की हो गई है हमें हमका और सुनाओ में क्या-क्या पढ़ा तुम बोले सब झाओन तो छोटा आनार का बड़ा आ आम का छोटी इमली की बड़ी इक की अलू भूलगा है हां हुख थासे में हमकी तुमेहम कर भाई हो जैसके रहे हैं यह तो बिनोत की बात है लेकर उनसे हमने पूछा कि आपने रगुनाज जी कितने भाई है राम जी कितने भाई है तो बोले तीन हमकी एक कांग गए है और लोग उसको बड़ा पड़ा लिखा मानें हमने भी पड़ा लिखा माना हम आपको बताना आपकी भासा में यह चाहए ज्ञानी का मतलब यह नहीं है तीसरा अख्षर क्या है तीसरा अख्षर है वा वा माने होता है बैराग क्या होता है अच्छ बैराग केंसा बैरागी बन जाओ अरे नहीं नहीं भी नहीं कि पडीक्ष जी सुना महराच आपको थो हम बिरागी मस्क्राइगा का मतलब यह क decreed मै रागी जाते अब तो हम घरी दो हो आप सुसड़े कि लूए तो सभी महात्मा एक बैर हां हमया ची म्यक्रोसूर ॒ंसका भब कलें लाटारी तीस साल when कि टीश साल से घर ही नहीं गए देखा ही नहीं एख 105 भी घा रही है एक बहुत बटे चेला की घर पट्रप बैठेए और बहुत बटे यह क्या है उल्कि कंँ का और जेका अपना मुँद ए चिला का है तो हमने बड़ी हस्म हाथ जोड़ करके कहा हमाराजी है तो चेला का पर है तो घर और जब अपने घर से ऐसी क्या दुस्मनी जिसमें जनम लिया उसमें कह रहे हैं कि हम गई नहीं ना कभी देखा है लेकर दूजरे के घर में घोसत फिल नहीं इससे अच्छा तो अपने ही घर है पर हमारी दुष्टी में बैरागी कौन है मकान को छोड़ने बाला बैरागी नहीं है कपड़ों को त्यागने बाला बैरागी नहीं है सच्चा और अच्छा वही बैरागी है जिसने बुरे कर्मों से बैराग धारन कर लिया अच्छा चोथा भागबत का चोथा च्छर कौन सा है ता ता से क्या होता है ता से होता है त्याग अच्छा त्याग कैसा हो कई लोग नए नए बाबा बनते हैं घर में भई घटपट चलो गुरू जी के मटपट गुरू जी ने काटी चोटी मांखा बेटा रोटी कई लोग ऐसे बाबा बनता ऐसे बाबाओं का ज्यादा ठेकाना नहीं होता है हमारा मानना है इस संसार में सबसे बड़ा त्यागी वही है जिसने यह संकल पिले लिया कि आज के बाद जो भगवान की बुराई करेगा यह भगवान से दूर ले जाएगा चाहे वो भलेई घना मिष्ट घनिष्ट मित्र परिवार संबंदी क्यों न हो ऐसे ब्यक्ति का त्याग करके जो साध्यों की संगत करता है वही सबसे सच्चा त्यागी है वही सबसे सच्चा त्याग है तो भागवत का अर्थ क्या है भासे भक्ती गासे ज्ञानवासे वैरागता से त्याग लेकिन इन चारों का मिलाकर के एक अर्थ सुनो इन चारों में मिलाकर एक अर्थ यही है भगवायन की भक्ती ही भागवत है और भागवत ही भक्ती है और भक्ती ही भगवायन है इसलिए भास्यते सर्वे बेदेशू सभी वेदों में भासत गीयते नारद आदेभी सनत सनंदर सनत कुमार नारद आदियों ने गाया वदंती तर्शुलोकेशू तीनों लोकों में इसकी महमा है फिर जो भगवायन की भागवत रूपी कथा को सुमता है करंती भावसागर रहा वे भावसागर से पार हो जाता है वलोसीताराम भागवत का महत्म का पहला इस लोग बढ़ात बोदेशू सच्चिदानंद रूपाय विश्रोत्पत्या दिहेते में तापत्रे विना सायो स्री क्रिशना ये बयम मां भगवान सत्चित आनंद से परपूर है इसलिए इनका नाम है सच्चिदाना सच्चिदानंद रूपाय विश्रोत्पत्याती है कौन जो विश्रोकी उत्पत्ती के कारण है जनक के कारण है जो विश्रोको अपने उधर में भगवान अपने उधर में पूरे संसार को समाहित कर लेते हैं जरूरत पर अपने उधर से प्रकट करके सारे संसार को सजा देते हैं ऐसे विश्व की उत्पत्ती और विश्व के संघार करने के कारण तापत्रे विनासायो जो तीनों तापों को मिटाने की छमता रखते हैं कौन कौन से ताप दैहिक दैविक भोते के तापा दैहिक दैविक भोते के तापा राम राजे का हुए नहीं ब्यापा स्री राम जै राम जै राम जै जै राम बोलो स्री राम जै राम जै जै राम स्री राम जै राम जै जै राम स्री राम जै राम जै जै राम स्री राम जै राम तीन प्रकार के तापों को मिटानी की छम्ता रखने बाले सद्गृंद का नाम है भागवत भागवत भगवानी की जै कि अच्छा यह तीन प्रकार के ताप कौन कौन है दैहिक सरीग का दैविक अद्रश्य सक्तियों का भौत संसाधनों का अच्छा तीनों ताप और के कहते हैं नेकर मिटाने की जहमथा कौन रखता है भागवत इन तीनों तापों को मिटाने की छमता रखने वाले हैं एक बात हम लोग जब बुरा करते हैं तो देख लेते हैं कोई देख तो नहीं रहा है लेकिन जब कोई दान करते हैं तो देख लेते हैं कोई रह तो नहीं गया सुनने को पाप करते हैं तो कोई देखना पाए पुन करते हैं तो कोई रहना जाए इसलिए कभी कल्पना करना पाप हमेशा पूरा फुल डोज में रहता है अब पुन देखने बालों के पास भी बट जाता है इसलिए पाप का पल्ला भारी रहता है फुन का कमजोर रहता है फिर उसी व्यक्ति को देहक देवक भौतिक ताफों से जुझना पड़ता है अच्छा महराज उपाए क्या है कलू के सव कीर्टनाथ किबल भगवान का कीर्टने को पाए नैमी सारण की पावण भूमी पर सूत जी महराज सौनकादिक मद्ध रिसियों में सुरी सौनक जी प्रधान सोता बने हुए है और सुरी सूत जी महराज बक्ता बने है सूती जी आयू में छोटे हैं सौनकरिसी बड़े हैं लेकिन आयू की महमा नहीं है गुर की महमा है जो भगवान के जादा निकट होता है पर आयू कुछ भी हो पहला दुरू जैसे छोटे बालक भी पुज्य हो जाते है सौनकादेकरिसी सूती जी महराज से प्रश्ण करते हैं सूती जी महराज उत्तर देते महराज आंगे कलिकाल आने माला है भोर कलियो अंदकार होगा कोई उपाए है उपाए है क्या बहुले भागवत रूपी कलपर रक्ष एक ऐसा उपाए है जो भागवत भगवान की सरण में आजाएगा समझना वह गोविंद की ही सरण में आ गया साक्षात स्री कृष्ण स्वरूपम स्रीमद भागवतम भगवान का ही भग्रह भागवत है जब भगवान लीला करके जाने लगे तो उद्धो जी ने चरणों को पकड़ा ठाकुर जी आप लिला पून करके जा रहे हो सो तो ठीक है लेकिन हमारी आज़त तो आपके चरणों से जुड़े रहने की है आपको देखे बिना हमारी आँखे नहीं रह पाती आपको सुने बिना हमारे कान तरस जाते है आप चले जाएंगे तो हमारे हिदय की क्या दसा होगा हम कैसे समाल पाएंगे भगवान ने कहा उद्धव प्यारे घबड़ाओ मत हम जा रहे हैं लेकिन हम अपना तेज स्रीमत भागवत रूपी ग्रंथ में रख कर जाते हैं जो भागवत की सरण में आजाएगा वो हमारी ही सरण में होगा ऐसा अनभव से फ्रतीत होगा अहाँ और जब स्री सुकदेव जी राजा परिक्षत को कथा सुनाने लगे तो देवता अम्रत का कलस लेकर आए महरां ये अम्रत का कलस है परिक्षित जी को सुराप है कि साथवे दिन साफ काटेगा नाग काटेगा मर जाएंगे तक्षक नाम एक काम करो भागवत कथा हमें सुना दो अम्रत परिक्षित जी को पिला दो अब सुदेव जी मुले राजम से पूछो अपक्रिक्षे जीम्हाराज हम अम्मृत तो पीलेंगे पर ये बताओ पाइदा किसमें है ठाइदे का सोध बताओ आहाँ, शुकदेव जी बोलो सुना राजन, शुकदेव जी बोले, राजा, पीना दोनों को है, अम्रित को मुख से पीना पड़ता है, लेकिन कथा अम्रित को कानों से पीना पड़ता है, लेकिन अंतर है, क्या, अम्रित को पीओगे, तो मरोगे नहीं, ये बात तै है, परंत तो मृत्तु का भै नहीं जाएगा दुख सकाते रहेंगे लेकिन कथा अम्रत का पान करोगे तो जीते जी जी जाओगे अमर हो जाओगे नाम भी रोसन हो जाएगा और भगवान के चरण भी मिल जाएंगे राम का नाम लेकर जो मल जाएगे वो अमर नाम दुनियां में कर जाएगे जो भगवान का नाम लेकर के मरता है वो अमर हो जाता है हमारे तुलसी दाज जी कहते हैं तुलसी जब तुम आया जगत में जग हसा तुम रोए और कुछ करनी ऐसी कर चलो तुम हसे जगत रोए कुछ ऐसा काम करके मरना कि जब तुम मरो तो लोग वालों संसार वालों की आखों में आसू हो कि एक सहिंसा है हमारे बीच का एक बहुत अच्छा आदमी चला जाया अब वो काम अब वो नाम कैसे हो सकता वो अबर नाम दुनिया में तर जाएंगे राम अबर नाम दुनिया में तर जाएंगे सिता राम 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 राजा राम राम सिता राम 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 राजा राम सिता राम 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 बोलो राम, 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 बोलो राम, राम, बोलो राम, राम, बोलो राम, राम, बोलो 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 रा अबर नाम में दुनिया में कर दए के सीता राम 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 कालों प्यारे पागलो माराम राम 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 कालों पीछे बाले में जोनों हात उफाता हैं अभी मोका है पागलो आम पागलो तूट जाए नामाला हरी नाम की तूट जाए नामाला हरी नाम की कीमती ये रतन सब बिखर जाएंगे बोलो राम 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 बोलो राम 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 शादू जी रामका नाम दे कल जो मर जाएगे ओवा मल नाम दो नी आविया मर जाएगे पीछे बाले भी पागल हो जाओ प्यारे के लिए येशनी नाम कर मैं आहां आहां ओ- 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 किधर जाएगे एना पूछो की मर कर किधर जाएगे किधर जाएगे को जिधर भेज देगे उधर जाएगे बोलो राम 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 डोलो राम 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 रामखा नाम लेकर जो मर जाएगे नाम जुनिया में गर जाएगे रामखा नाम लेकर जो मर जाएगे वो अमर नाम जुनिया में गर जाएगे सिता राम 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 सिता राम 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 सिता राम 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 सिता राम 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 समगा लो अरिबो पात मानो ना मानो खुसी आपकी पात मानो ना मानो खुसी आपकी हमारी बात मानो या ना मानो ये आपका मेंटर है पात मानो ना मानो खुसी आपकी सागरवालो पात मानो ना मानो खुसी आपकी मानो न मानो, खुछी आपगी, फाद मानो न मानो बाद! बात मानो ना मानो खुसी आपकी क्यों हम मुसाफिर है कल अपने घर जाएंगे हम मुसाफिर है कल अपने घर जाएंगे हम मुसाफिर है कल अपने घर जाएंगे वो अमर नाम दुनियां पर जाएंगे हम मुसाफिर है कल अपने घर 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 जाएंगे वो अमर नाम दुनियां में खर जाएंगे काई लोग तो यह से मर गए कि सब नाम ही मिते जाएंगे और उनी के जैसे अपन मर गए तो क्या खर जाएंगे हमें तो कई बार मरने के बाद बड़ी हसी आती है हम तो नहीं मरें पर लोगों के जब काड पढ़ते हैं तो बड़ी हसी आती है कई लोग जब काड लेकर के आते हैं अमोक अमोक व्यक्ती स्वरगवास जी हमें हसी यह आती है कि देखने कौन गया कि स्वरगव के नराक और आज तक जितने भी काड छपे सब में स्वरगवास साम महराजी आप देखने अमोक अमोक भलाई जिन्दगी वर भी कर जाके रुपईया पर खात रहें पूरी जिन्दगी चोरी करी हो टकैती करो लेकर जब भी तेरवीं को काड बने स्वरगवास एक आज मीं बड़ा घुंडा था बहुत घुंडा महां हमने पड़ा वो गुंडा के लिए आंगे लिखो तो सुरगवास ही हमने पढ़ी है जी भी सुरग गए उसी दिन से हमने पर सुरग जाने का प्लान कैंसल कर दी है हमने जब जब जे भी गए अपन भी उताई गया तो इससे आचा तो ये तरहीं ठीक है भूलो जीता राओं लेकर ये तो बिनोत की बात, बात पते की क्या है, बात पते की ये है, कि तुम जिंदगी में आए हो, ऐसे ही मत मर जाना, मरना तो प्रभू का नाम लेकर मरना, ताकि संसार में कहें कि एक हमारे बीज का भक्त चला गया है, मस्तराम मुर्दों से बोले हमको कुछ बतलाओगे, मुर्दों में से एक मुर्दा बोला, मर जाओ सो पाओगे, एक बात हो, यार मरने के पहले, यार मरने के पहले तुम मर जा, पाकर गुरू से ज्ञान काम कुछ ऐसा कर जा, सीता राम नाम सुमरन कर भौसागर से तर जा, मरना ही है, तो जीवन में मरना तो सब को ही है, और ऐसे ही मर गए तो क्या खाक मर गए, तो मरना भी, तो ऐसा काम करके मरना के माता पिता और तुम्हारा परिवार गौर्वान पुत महसूस करे, बाप के नाम से तो कई पुत्र जाने जाते हैं अमक ब्यक्ति का बेटा है बहुत बड़े आदमी का बेटा नेता का बेटा अधिकारी का बेटा पुलिस का बेटा बहुत अची बात बाप के नाम से तो कई पुत्रों को जाना जाता है अब वो पुत्र किसी काम का नहीं जो ब मुक्व्यक्ति के पिताजी है वो जो लड़का है ना उनके ये पिताजी है कि महाराद सुखदेव जी के पास देवताय आए अम्रद लेलो अम्रद कथा हमें देद ऐसी लिए हम तुम से कहते हैं कि साथ दिन का मौका सागर बालों को मिला है चूकना मत बार-बार मौका नहीं मिलता है अब चूक गए तो प्रकापता कब ठिकाने लगोगे साथ दिन की भागबत जब तक रहेगी जिन्दगी फुरसत ना मिलेगी काम से कुछ बक्त ऐसा निकालो आओ प्रेम करें घंसयाम से प्रेम तो मिलने ही नहीं है लेकिन साथ दिन का मौका निकाल का जरूर बैठना क्या ठिकाना अंगली कता कभी हमारी जिन्दगी में हो पाए या ना हो पाए इसलिए साथ दिन हमारी जिन्दगी के खुब सूरत हो जाने चाहिए और प्रभू के नाम में लंग जाना पर एक चित जी बताओ अम्रत पीओगे के कथा अम्रत फाइदा किसमें है वहले देखो अम्रत पीओगे मरोगे नहीं पर मरने का भैड़ी जाएगा दुख लगा रहेगा कथा अम्रत पीओगे तो दो फाइदे क्या जीते जी मुक्त हो जाओगे एक बात और विद्वान बैठे हैं सभी विद्वानों के सामने चरनों में हमने बेदन करें कई लोग कहते हैं मरने के बाद मोक्ष मिलें हमें बड़ी हशी आती मरने के बाद मोक्ष मिला भी क desar नहीं ए देखने कौन जाएगा हमारा मानना है मरने के बाद नहीं, जीते जी मुक्त हो जाओ, इसी का नाम मुक्ष है, कामनाओं से मुक्त, वासनाओं से मुक्ती, इर्षा, मत्सर, सम्मान पाना, लोब, दंब, बेस, इनसे मुक्ती पाना ही तो मुक्ष है, लिके मरने के बाद, जीते जी, जब तक जंदा है, उसी जीते ज आप मोक्ष को प्राप्ति करने का प्रत्न करों और मोक्ष की प्राप्ति जीते जी तभी संभव है जब हम गोविंद की कथा सुनेंगे और हमारा मन गोविंद के चरणों में लगेगा तो संसार से मन अपने आप हट जाएगा कि प्रकार अम्रता रहा रहाएज इत्ता करम गोविंद करना वृशाव करें से आपने-प्रताग्ति और हम प्रत् yapt gently के जी अदिक नवेर में ट करेंश선 दियुक्ति अंतर सोथ क्षान जा ने द hedge मैं देती और जाम्त के समान दीखाई पड़ता है पर जो काम कथा कर देती है वह अंतरहीं करतामरत तो सिर्फ मरने नहीं देती लेके कथा अमरत तो मरने भी नहीं डेती और साहाब कथा छिखता बताबी मिटाती है फारव सागर से पार भी कर आधिया इसलिए कथा कि बड़ी मेहमा हनमास हनुमान जी से रामived raging ने कहा हनुमान जी चलो हम भी जा रहें तुम भी चलो कहां जहां हम जा रहे कि हांग हन माद इहां चौड्के आपकी जब कथा होगी तो आप भी आओगे तो आप भी मिल जाओगे दो नोड दो-दो-दो-लाब हो जाएंगे इसलिये तो हनमाजी प्रभू चरित्र सुन्बे को लसिया राम लखन सीता मलबसिया राम लखन सीता मलबसिया कि अनमान जी नाम जी की कथा सुनने के रसिक हैं बोले क्यां ऐसे समझो हम लोग कितने घंटा से बैठी तीन हाँ जी या ना जी बताओ किसी को अपना करजा याद आया हैं लोगाई पड़ोसी मकान दुकान कथा में जो डूब गए अजिन नहीं डूब है उन्हें तो सब कुछ याद है एक झी अब जो कथा में में हमें जड़ो स संसार का भोडा घ्रत करेगा ह благ करेगा शोंते जो कता मेंडूनién जहते हैं उसे पर संसार का भण नहीं रहता है हम से एक व्यक्ति कह रहे थे आप बहुत लेट तक कथा करते हो कई बाद 9 बजे रात तक करते हो 10 बजे 11 बजे 7 घंटा बोलना ठीक नहीं गले के लिए आप बीमार पड़ जाओगा अभी तो जबानी है बुड़ा पर पता लगेगा हमारा तो अभी बुड़ा पा है लेकिन हमने उनको कहा डॉक्टर साब बहुत अच्छे डॉक्टर थे हमने का डॉक्टर साब आप सही कह रहे हो कि ही समय पर कथा करके समय पर बिराम करना चाहिए लेकिन कथा में समय का पता तो लगे तब तो बिराम करें वही कधा में समय का पता तो लगे वही बिराम वही करेगा जिसे समय का पता हो और जिसे पता नहीं खोजा सारा जहां तो तेरा पता पाया नहीं और जब तेरा पता चला तो फिर मुझे मेरा पता मिला नहीं जब तक हम उनका पता ढूड़ते रहे तो अपना पता पास में था लेकिन उनका पता पाया तो अपना पता फैल हो गया बोलो सीधा राम तो क्वा सुधा क्वा कथा लोके क्वा का चाहा क्वा मडिल्मा भागबत के महत्म का अधुरूति सुलोप ब्रह्मरातव विचारेवं तदा देवं जेहां से हां तदा देवं परिक्षिद जी तो क्या पियोगे अम्रत के कथा महराज हम दो कथा अम्रत पान करेंगा बुलो सीता राम देवता साब प्रम्हां जी के पास गए महराज हम कथा लेने गए ते हमको ठुकरा दिया अम्रत भी वापस कर दिया बताओ ऐसा क्या है भागबत में ब्रम्हां जी बुले साथ दिन में देख लो परिक्षिद जी का क्या हाल होता है परिक्षिद जी का देखा कि साथ में दिन परिक्षित जी महराज मुक्त हो गए ओ जै हो महराज तर ड्या कहना एक दिन देवताओं ने एक तराजू के पल्ले पर सबी ग्रंतों को रखा दूसरे तराजू के पल्ले पर सिर्मत भागबत को रखा जहां तराजु को उठाया तो लगुन्यानि जातानी गौरे बेड इदम्हत तदारिसी गणह सर्वे बिस्मयं पर्मंजयू बिस्मयं पर्मंजयू भागबत के पल्ला को उठानी पाए और आंगे भागबत कथाकार एक दाही विसालायाम चत्पार रिशयो मला सत्संकार थम समायाता दत्रुस्तत्र नारिदम एक बार सनत्सनंदन सनातन सनत्कुमार बद्रीनाथ में विच्रण कर रहे थे उसी समय चारों भाईयों ने देखा कि नारजी घूम रहे है लेकर नारजी का मूह लटका है अरे महराज ए नारजी आपका मूह क्यों लटका हुआ है कथम ब्रह्म्हन दीन मुखा खुतस्चिंता तरो भावान। आपका मुख क्यों लटका है महत्माओं का अगर मूह लटका होगा तो ग्रहस्तियों का क्या हाल होगा महत्माओं को तो मुश्कुराता हुआ रहना चाहिए बोलो सीता राम कैसा रहना चाहिए मुश्कुराता हुगा क्यों तो कि महत्माओं को कोई टेंसन ही नहीं टेंसन तो ग्रहस्तियों को होता है लोगाई लड़का घरवाल द्वार मकान बिजनिस ब्यापार महत्माओं को क्या टेंसन है अब उनको बड़ी टेंसन है तो नारजी से चारों भाईयों ने का महराज आप ही अगर मुह लटकाए घूमोंगे तो गरहस्ती तो बिचारी हाट अटेक में ही मर जाएं आप मुह मत लटकाओ यह मुह लटकाए क्यों खड़े हो बात भी सही है संतों का धन कोई संपत्ती नहीं होती संपत्ती तो संतों की एक ही होती हमारो दहने रांधा स्री आए आए Hindu और मुदने रांधा लाता यह व दुन कर दो परसाने वारी राधा, श्री राधा, श्री राधा परसाने वारी राधा, श्री राधा, श्री राधा परसाने वारी राधा, श्री राधा, श्री राधा परसाने वारी राधा, श्री राधा, श्री राधा, श्री राधा श्री राधा, श्री राधा, श्री राधा, श्री राधा, श्री राधा मामा रोधन राथा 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 मामा रोधन राथा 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 हाद की प्यारी राधा, स्री राधा, स्री राधा आमारो धन्य राधा, स्री राधा, स्री राधा राधारानी जु महरानी की बैठ जाओ तनक देरा। नारच जी, कथम ब्रह्मन दीन मुखा, ये मूल अटका है क्यों घूम रहे हो, संतों का धन्तो राधा नाम है, तुम्हारी तो कोई संपत्ती भी नहीं है कोई ले गया हो, चोरी हो गई हो, अरे आपने तो रहने के लिए कोई जोपड़ी भी नहीं मनाई, फिर भी क्यों टें होड़े में भसे हैं, अरे लफड़ा बताओ, क्या लफड़ा है, महराज हमें संसार में आये थे, मृत्तू लोक में, किसलिए सतसंग सुनने के लिए, इसका मतलब क्या हुआ, आप अगर कभी स्वर्ग में जा हुआ, आप कहो कि हमें बागे शुरबाले महराज की कदा सुन से घूम रहे होते हैं, सतसंग सुनने के बाद तो चहरे पर चमक बढ़ती है, यहां तो निकल गई चमक, हुआ क्या है, महराज भुषकुरम्चा, प्रयागम्चा, कासिम, गोदावरिम्तथा, हरिच्छेत्रम, गुरुच्छेत्रम, स्रीरंगम, सेतु बध्धनम, महराज, बहुत जगए गए हम, कहां कहां, कासी प्रयाग गोदावरी गंगा, किसलिए सतसंग सुनने के लिए, तर गया हुआ, महराज गए, पर कल्युग का एंसा प्रभाव पड़ा, पाखंड निर्ता संतो विरवता सा परिग्रहा, तरोनी प्रभुता गेहे स्याल को धिदाए कहा, महराज, कल्युग का एंसा प्रभाव, जहां देखो तहां पाखंड मचा है, अच्छा पाखंड का मतलब क्या होता है, पापस घंडा, सा पाखंडा, पाप का ही एक जो घंड है, उसी का नाम पाखंड है, महराज कैसा पाखंड, नारिज जी बोले, महिया, हम संतों के पास, चलो सत्संग करें, लेकिन संतों के नाम कुछ और है, काम कुछ और है, कैसे, नारज जी बोले, हम पहले महत्मा के पास गए, आहा, बढ़िया बी आईपी आस्रम 12, 13 मंजल बना था, नारज जी बोले, हमने पूचा, भई, किसका आस्रम है, जवाब आया, बो मंजल तेरा नाम त्याग अच्छा कई लोग ऐसे होते भी हैं आरती गाते कई लोग ओम जै जगदी सारे तनमन धन जो है सब कुछ है तेरा सामी सब कुछ है तेरा तेरा तुझे को अलगे मेरा अच्छी बात है एंसी आर्थी गाते हैं गाना चाहिए बहुत अच्छी आरती रोज्गाव आरती में भी क्या गाते सब कुछ तेरह लेके बाहर निकलते बुले मेरा गारी कहां है कि कि दो मिनिटंस तेरा क्या ला गए मेरा अपम्हें रो रहा है क्या हो गया गाडी मेरा डिर कहोती पंदरी नहीं आएंगे और आजकल के आजमियों पर तो ये आरती विल्कों सूठी नहीं होती है एक संथ बहुत अची बोलते थे एक संथ कहते थे तनमंधन सब कुछ तेरा क्या लाग है मेरा एक दूसरे संथ तनमंधन सब मेरा स्वामी सब कुछ है मेरा स्वामी पड़ोसी का भी है मेरा मेरा मुझे को दे दो क्या लाग है तनमंधन खेर ये सागर के लोगों के लिए नहीं है लेकिन आज के लोग ऐसे हैं पहले की जमान में जो कुछ है सब तेरा है प्रहू लेकिन आज के लोग कहते हैं पड़ोसी का भी है मेरा मुझे को दे दो क्या लाग है तो नारे चीम उने महराज हम गए संतों के पाद सत्संग सुने संतों में हमने पूचा मंजल कितने तीरा तीरा मंजल पर थीरा मंजल का आसरम नाम पूचा किसका बुले त्यागी महराज का नारे दूसरी जगाए चले नारे चीम बहु यह दूसरी जगा गए ढहा बहुत अच्छी जग अच्छा असरम् Ciao ऑठरा ऑठ चोटे पच्चे बड़ी अतलक लगाए यग्गो पभी धार जी का बोले यह बच्चे किसके हैं बोले यह भी प्रमचारी जी के है नारज जी ओले ज नाम भ्रमचारी जी अ क्रोल हो क्रकट टीम ताइए नारज जी यह भी ठीक God αυτ की कट नहीं प्रिक नहीं नारे जी बोले महराज हमने पूचा किसका अस्रम है बोले नागा बाबा जी का और ये कपड़े किसके हैं बोले ये भी नागा बाबा जी के है नारे जी बोले जै हो जै हो नारे जी समझ गए यहाँ पर भी सतसंग होने वाला नहीं है सनद्ष कुमारों ने कहा नारजी ग्रहस्तियों के पास जाते अरे बोले महराज संतों की तो छोड़ो ग्रहस्तियों की हालत तो औरो वेकार है कलियुग में तो गरहस्तियों का हाल और बेका है हम लोग हैं गरहस्ति हम लोगों का हाल क्या है हम लोग माता पिता की सेवा तब तक जब तक स्री मती जी नहीं आ गए जहां स्री मती जी आई सोई माता पिता की खटी आया तो खेत में या किसी ब्रधास्रम में जहां स्री मती जी आती हैं सोई अपनी मती खराब हो जाती है बोलो जीता राण जोर जोर जो बोलो तक पूरी मती स्री मती की चंची है ओं और फर क्या स्यालको गुद्धि दाएका ग्रष्टियों का शाल क्या है पहले के जमाने में ग्रष्टीrolょक होते थे उनके माता पिता को प पिता जी गाड़ी ले रहे कौनसी गाड़ी लें कभा घ्या कर आब आज के जमाने में माता पिता गुरु जी से नहीं पूचा जाता नहीं स्याल को स्याल को का मतलब साले साथ इस पेसल फोन ससुराल में साले साथ को लगाये जाता हलो साले साथ गाड़ी ले रहे रेड ले के भले ठटरी के बाल ले घर पर माता पिता बेटी, गुरु जी बेटी, उनको पूँचनी रहे, साले साथ को पूँच रहे नारत जी बोले हमने देखा कन्या विक्रेनो लो भाव श्लोक काल अब आज कल बेटियों का विवाय नहीं होता बेटियों को बैचा जाता है खरीदारी होती है साधी नहीं संबंध नहीं फिजनेश होता है जो जादा रेट दे फुझी का लड़का बोलो सीता रहाओ नारे जी बोले महराज चारों भाईयों से हाँच जोड़ करके बोले हमारा दिमाग घराब हो गया कि रहस्तियों के घर पर भी सतसंग करने लाया सोचा कहा जाए स्रीधाम ब्रंदा बन ब्रंदा बन धामे की है ब्रंदा बन जाए क्यों? क्योंकि भगवान ने वहाँ पर लीला की नारे जी बोले महराज ब्रंदा बन गए एक बड़ा आश्चर्य देखा तत्रा आश्चर्यम मया दृष्टम सुरूयताम तनमनी स्वरह महराज एक आश्चर्य देखा क्या? एका तू तरुनी तत्रा निसनना किन मान सा एक जवान इस्त्री पेड के नीचे बैठी है उसकी गोद में दो तरफ दो बृद लेटे हुए हैं सिर्हाना मना कर पैरों को उस इस्त्री के अगल बगल बहुत सी इस्त्रियां कोई पानी पिला रही कोई पंका जला रही कोई आसू पोँच रही पर वो इस्त्री रोए पर रोए जा रही है नारज जी बोले हमने सोचा पूछे क्यों रो रही है कौन है इतनी इस्त्रियां है क्या कारण है नारज जी बोले महराज हमने सोचा जाएं आधे दूर तक तो गए पर नारत जी कहते हैं हमने सोचा कहीं हम गये वो कहने लगे ये महराज हम इस्त्रियों के समू में तुम्हें क्या ले ना देना बाबा गिरी दूसरी जगे करो नारत जी बोले भाईया हमें लगा कहीं ये डाट ना दे वें सो हम बापिस आने लगे लेकिन वह इस्त्री चिला करके बोली भो भो साधु छणम तिष्ठम मन चिंतान मपिना सयर ए महरा रुख जाईए ठैरिये ठैरिये दर्सनम तब लोकस्य सर्वथाग हरम परम संतों के तो दर्सन करने मात्र से ही संकट कट जाती है यह संतों के दर्सन का प्रभाव है संत का मतलब क्या है जिसके पास जाते ही समस्त समस्याओं का हो जाए अंत उन्हीं का नाम है संत कौन है संत जिनके पास जाते ही समस्याओं का हो जाए अंत उन्हीं का नाम है संत ऐसे ही संत मिलवाते हैं भगवन लेकिन केवल ऐसे ही संत नहीं होते हैं कुछ ऐसे भी होते हैं कहां माया मोह में पड़े धन तो सम्माया है हमाया अस्रम पर चड़ा जाओ ऐसे भी वसंत होते हैं फिर क्या चेला खाली गुरू फोला बुलो सीता रहा हम जोर सम्मों अदेखो भई हम देखो साप साप कह देते हैं हमें जादा लाग लपेट की बात नहीं आती है लालची गुरू लोभी चेला चले नरक में ठेल हम ठेला पतो चलो जजमान गुरू द गुरू जी भी कहते हैं चेला आते हैं तो बड़ो दानी बनो तो बड़ी भागबत करवाओ तो बागेसो महराज की तुम भी नरक में होता क्यों है ऐसा लालची होई गुरू लोभी योची एक बहुत अच्छी बात है परांग हम बढ़ते हैं कथा पूरी करते हैं और रा उत्वी संगर हिस्ता coaching की साथ ही हम जितनी अब हो रहे ही तनी तह ताम ही मोगाल की लेंडिंग हो रही बर्त्मान में तो हम एक पतरकार पर एक और तक म्हुती हाँ जहां आचार संगता लगी वह बड़े हषे पहले इतनी भागबत हो जो इतनी अब भी हो रही है कर फा मने सुना है थो भगवान का बिमान आता थे अब भागबत होती है तो बेलगारी तक नहीं आती है पर कि अंकी बात तर्क मतर्क की है अंही नोए समझा कर सुना क्या खार बदल गई हमें नहीं बदली बहुत वही है भगवान वही है लेकर पहले उप कता होती ठी घ्ल natuurlijk बसक्ता होते थे परिख्शित जासा श्रुता होते थे आजकल बक्ता भी पचास अजार की गड़ी देखा तो जजमान भी कात भागवत होए चाहे ना होए नाम फेमस हो जाए कि हमने कथा करवाई बस यही दो कमिया हैं बक्ता सुगदेव जैसा प्रम्हंस हो जाए स्रोता भी समर्पन के साथ भगमान की कथा सुने तो आज भी भगमान का भिमान आने के लिए तयार है मुलो सीता राम पहले के जमाने में आप लोग तो सब विद्वान लोग हो पहले के जमाने में ब्यक्ति माध्यम होता था इसर का प्रचार होता था आज के जमाने में इसर माध्यम है ब्यक्ति का प्रचार हो रहा है इस पर कभी बिचार करना हम बैटे बैटे एक दिन बिचार कर रहे थे पहले ब्यक्ति माध्यम होता था इसर का प्रचार होता था आज के जमाने में इसर माध्यम है ब्यक्ति का प्रचार हो रहा लेकिन कैसे ही सही भगवान की कथा तो चल दही है अ बोलो सीताराम बात भौत पते की तो नारची ने कहा कि पहले संबंद बनते थे नाते रिष्टे जुड़ते थे आज कल नाते रिष्टे नहीं आज कल तो विजनेस होता बुलो स्री सीताराम साधू जी तो वो इस्त्री रो रही है नारे जी ने कहा रो मत परचय बताओ क्वातुम बद्देदी साविस्तारस स्वस्थ दुख सकारण आप अपने दुख का विस्तार पुरुबग बरनन कीजिए कौन हो क्यों रो रही हो उस इस्त्री ने परचय दिया हम भक्तीर तो ख्याता यमो में तन्योमतो ग्यान वैराग्यना मानव काल योगेन जल जल हमारा नाम भक्ती देवी है ये जो दो पुत्र है बूड़े एक का नाम ग्यान एक का नाम बेराग्या अब लोग नारजी बड़े चौके माता जवान है मा जवान है बेटा भूड़े क्या बात है क्या कारण है भक्ती देवी ने कहा हमाराज ये कलियुक का प्रभाव है मैं जवान हूं बेटे भूड़े हैं महराज अगर मेरे दोनों बालकों की मूर्चा नहीं खुली तो इदम इस्थानम परितिज्य विदेश समगम्ते मया मैं यह स्थान त्याग कर विदेश चली जाओंगी ना रज्जी बुले देवी एंसा मत करना आज कल विदेश जाने की भी बड़ी होड मची है अब आत भी सही है जब तक व्यक्ति विदेश ना हो आवे तब भारत वालों की नजरी नहीं पड़ती है हम अपनी बताते हैं जब हमने लंदन में अंग्रेजनन की ठटरी बार दई और संसत से जब हमने उते हैं भारत वालों की नजर पड़ी को कोई बागे सो सरकार है नाराज जी भक्ति देवी से कह रहे है भक्ति देवी कह रहे है एदम इस्थानम परितिज्य विदेशम गम्मते मया तो नाराज जी हाँ जोड़के कहते देवी जी तुम ही अगर विदेश चली जाओगी भक्ति ही भारत से अगर विदेश चली जाएगी तो भारत का क्या ह तुम मत जाओ महराज पर हमारे दौनों बेटे नारज जी वोले हम को यह उपाए करते हैं नारज जी ने बहुत उपाए किया गीता पाठर मुहर मुहुर परमतु ज्ञान और बैराग की मूर्चा अवस्था नहीं खुली अहां फिर क्या आकास वाने हुई नारज जी आप एक काम करो क्या आप सतकर्म करो सतकर्म करने से ज्ञान और बैराग की मूर्चा अवस्था खुली अब नारज जी वोले सतकर्म तो बता दिया पर कौन सा करम जो तो बता सतकर्म है क्या आकास वानी बंद हो गई उसी को ढूलने के लिए नारज जी वोले हम जगए जगए भटक रहे सनत सनंदन सनातन सनत कुमार वोले नारज जी टेंसन मतलो वो सतकर्म कोई और नहीं ज्ञान और बैराग की मूर्चा अवस्था स्रीमद भागबत कथा रूपी सतकर्म से ही दूर हो जाएगी फिर क्या हरेद्वार में गंगा के किनारे चारों कुमारों ने भागबत कथा सुनों की जहां भागबत के इस कि बाद में दुन्दकारी और गोकरन की कथाय आई आतता आई है माता पिता को दंडित किया दुन्दकारी ने बाद में बेश चाओं के कारण वो मारा गया और आत्मद्योब्राम्भर को मोक्षप्राप्त हुआ इस कथा की चर्चा और सेश चर्चा हम कल करेंगे आज पहला दिन था भगवन की कृपा से बहुत अच्छी कथा यहां पर हो गई है और साथ दिन तक अब हम एक सुत्र के साथ कथा को आगे बढ़ाएंगे तो कल कौन-कौन नहीं आएगा हाँ उठाओ अच्छा कोई बात नहीं आएगा कौन-कौन नहीं बहुत अच्छा बहुत अच्छा सब लोग कल पधारना है और हम सोच रहे हैं तीन साथे तीन बजे से कथा पर बैठ जाएं ताकि साम होने के पहले यह बिराम हो जाए और तीन घंटे ही कथा करें मा की टैम भगवन जान तो तीन बजे के चार तीन आउ साढ़े-तीन लोहम आई जैसी आप आगडिया करो तो कल से कितने बजे तीन बजे आना है और एक बात बोलें इस सब की कथा है और बहुत अच्छी विवस्ता है हमारे भूपिन जी ने यजमान जी ने बहुत दाव साहब ने अच्छी विव पूज्य महाराजी को भी हमें खूब आनन्द मिल रहा कथा में सुख मिल रहा अब कथा का सुत्र याद है किस पर कथा चले एक राधा एक मीरा दोनों ने चाहे को चाहा अंतर क्या दोनों की चाहे में बोलो अंतर क्या दोनों की चाहे में बोलो एक पेव दिवारी एक दरस दिवारी एक जीत नमानी एक आद नमानी एक आद नमानी एक राहा एक मीरा दोनों ने चाहे को चाहा दोनों ने चाहे को चाहा अंतर क्या दोनों की चाहे में बोलो अंतर क्या दोनों की चाहे में बोलो अंतर क्या दोनों की चाहे में दोनों नमानी और हाय요 दोनों पुदोनों की चाहे मितान सवेक क्या में चाहे में आद की चाहे मेंfed ao the recent year कुदा ओधा या आद महीं बदुबल में धूडा दीरा देमन में पाया मता ने बदुबल में धूडा दीरा देमन में पाया बदुबल में धूडा देम गर्ण रूडा देमन में अखेус गया आधा में मधुबन में भूडा, मीरा ने मन में पाया राताचिसे को बैठी वोहन, मीरा आदल वाया एक मुरी एक पायल, एक पखिली एक हायल अंतर क्या दोनों की चाह में बोलो एक दियत दुभाणी, एक मुरत दुभाणी, एक प्रेम दिवाणी, एक दरस दिवाणी दावन बिहारी लाले की, केरगना धाम की, मौनी बाबाजी महराजे की, श्री बाला जी की, श्री बागेश्वर धाम की आज की कथा बिराम कल्पुना चल्चा इती श्री आरती के लिए बुलाईए, यजमान जी आजाई उपर, यजमान परिवार आरती के लिए उपर मच पर आजाए, और पूझे, इती श्री सुँआ जी बुले बाकषर धाम सरकार की, फ्रना पूझे गुर्दे भागवान सन्यासी बाबा की, मुख्य जवान परिवार एवं मुख्य जमान परिवार पावनार्थी में आजाए श्री अंसुल परिहार जी श्री अनिल टिवारी जी श्री परताब सिंग जी श्री गौरब जी मानने श्री जिलादेश गौरब जी आजाए आप सभी से आक रहे हैं पावनार्थी में बता रहे और पूझ महारास्री के सी चन्नों पर नाम है आप से मराग रहें कि आप भी पावानार्थी में बना रहें और आई चलते हैं पावानार्थी के ओर जशी नाम जुआला मालनेर महा सरभूप चारार्थी गंधाक्षर पुष्पाडम शमरपयामी हरी ओमा ओम चंद्रमामन सोजात चछोह सोर्जोव जायतो सोत्राद वायो चप्राण चमुखात अगनिरजायतो श्रीबां की विहरी तेरी आरेती गाओं आरेती गाओं प्यारे आपको मनाओं आरेती गाओं प्यारे आपको मनाओं श्री जुगल की सोर तेरी आरेती गाओं श्रीबां के विहारे आरेती गाओं मोर मुकुट तेरे सीज पे सो है मोर मुकुट तेरे सीज पे सो है प्यारी वन सी मेरो मैन वो है प्यारी मन सी मेरो मन वो है में देख सबी वल हारी में जाओं श्रीबां के विहारे तीजी आरेती गाओं चर्णों से निकली है गंगा प्यारी जिसने सारी दुनिया है तारी उन चर्णों मेरे दी से दुखाओं श्रीबां के विहारी के आरे तिया दास अनात के नात आप हो ओ सुक दुख जीवन प्यारे साथ आप हो शुक दुख जीवन प्यारे साथ आप हो दास सदा तेरे गुण गाओं श्रीबां के विहारे के आरे तिकाओं श्रीबां के विहारे तुम हो स्री हरिदास के विहारे तुम हो मेरे मोहन जीवन धन हो मेरे मोहन जीवन धन हो वो पास सदा में व्रंदा वर्पामों श्रीबां के विहारे तेरे तुम हो करपूर गौनम करणाव तारं चंसार शारं भुझके दिहारं श्रीबां के विहारे तुम हो तुमेव मात चापिता तुमेव तुमेव वन्धूचांसता तुमेव तुमेव विध्या रभण तुमेव तुमेव सर्म ममदेव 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 ती रॉंदेव दिखा प्रीव है ओरती वोप्रवे सीता प्रन वायत ही गाणनो रामा प्रोदयाद अंझनी न जे ने आ किreciश्वय अलिए ह्अल को स्मर्पयामे सब्सक्राइब जिदर्म सभीह जवान आप सभी से अग रहे हैं कि आप लोग जसी बने चुके हैं तो लिए लिए बहान से वहीं से ही प्राम करें पावनमन्द से प्रिस्थान करेंगे सभी से हमारा बिनमाग रहे है और आप सीग ही पाबन मन्च से पिस्थान करेंगे जो एक बार पुनाम कर चुके हैं सुभै की पाबन आर्टी में तो उनसे हमारा बिनमाग रहे है कि पाबन मन्च से वो पिस्थान करेंगे और सीग ही आप सभी से हमारा बनावाग रहे है सीग ही आप आवर मंच को खाली कर दे और कल 25 तारीक 26 तारीक दिविदर्वार सुबह 10 वजे से यही कथा पंडाल में होगा मानो जीवन की देहक देवेक भोतिक अश्टो के निवारन के लिए सुबह 10 वजे 26 तारीक कर दिविदर्वार आप सभी दिविदर्वार में पदारे और 31 तीज तारीक को आप कीज़े तीज तारीक को सद्गुते भगवान की दिख्षा पराफ करना चाहते हैं जो भी रख्त लोग वो कार्याले में सब्बर कर सकते हैं अपना नाम दश करा सकते हैं तीज तारीक को सबय दस वजे से दिख्षा यहीं अथा पंडाल में होगी तो अपना नाम दश करा सकते हैं और आप सभी से पुनाय बनाम आग रहे हैं कि पावन मंच वो खाली कर दे जर्शी राम छोक्तम पुडावो माटी रगावो आज मरे दिया घर आभेज तो आफ एरी स्की मंदल गावो आपक परोड़ी तो आफ हैरी यह स्की हो स्की यह स्की ही स्की मंदल गावो आपक। दरती अंबर सजावोरी उत्रेगी आज मोरे पीकी सबारी उत्रेगी आज मोरे पीकी सबारी मेरी कोई का जल लावो दी मोहें काला थी काला गावो दी उनकी छवी से दिखूं मैं तो प्यारी उनकी छवी से दिखूं मैं तो प्यारी क्यारी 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 लक्ष मी जिवारो नजर उतारो लक्ष मी जिवारो नजर उतारो आज मोरे पी आगर आवे रे थेरी सकीरी मं गर लेगा थेरी सकीरी मं गर लेगा जंगों से रंग मिले नए नए धंग मिले खुशी आज ध्वारे उलके डा लेडे रावाः पी हुपी हुपी हार रते पुपूपो यार ज़ा